चीन ने इस काला वधी में अपने और सामरिक बल के गर्व में अभीमान में हमारी सीमावक्रा जो अतिकर्मन किया और जिस प्रकार विहवार किया और कर रहा है केवल हमारे साथ नहीं सारी दुनिया के साथ वो तो सारी दुनिया के सामने स्पष्ट है इसके पहले भी आया है उसका सभा विस्तारवादी है सब लोग जानते हैं लेकिन इस बार जैसे एक साथ उसने तैवान के साथ वियत नाम के साथ अमरीका के साथ जापान के साथ भारत के साथ साथ ही एक साथ जगडा मोल लिया कु एक बार आ गया है लेकिन और एक अंतर ऐसा है कि इस बार भारत ने उसकी जो प्रतिक्रिया दी उसके कारण वो कि सहम गया दक दक्का मिला उसको एक तो क्योंकि भारत तन के खड़ा हो गया भारत की सेना ने अपने वीरता का परिचे दिया भारत के नागरिकों ने अपने देश भक्ति का परिचे दिया सामरिक और आर्थिक दोनों दुरुष्टी से वो ठिठक जाए इतना धक्का तो उसको मिला है और उसके जलते दुनिया के बाकी देशों ने भी चीन को अब डाटना शुरू किया है खड़ा होना उसके सामने शुरू किया है और इसलिए हमको अधिक सजग रहने की आपश्चकता है क्योंकि यह जो नहीं सोची थी उसने ऐसी परिस्थित उसके सामने खड़ी हो गई उसकी प्रतिक्रिया में वो क्या करेगा पता नहीं और इसलिए इसका उपाई क्या है सतत सावधानी सजगता और तैयारी सामरिक तैयारी में आर्थिक अपनी स्थिती में अंतर राष्ट्रिय राजने में अपने संबंदों में और पडोसिक देशों के साथ अपने संबंदों में हमको चायना से शक्ती में व्याप्ती में बड़ा होना पड़ेगा दुसरा उपाय नहीं है कि हमको यह करते रहना पड़ेगा कि ऐसा करेंगे तो हम चाइना को रोक सकते हैं कि पडोसी देश कि ब्रह्मा देश है श्रिलंका है कि बांगला देश है नेपाल है कि किवल हमारे पडोसी थुड़े है यह तो हज्जारों वर्षों के साथ हमसे संबंदित लगबग हमारी प्रकृति वाले हमारे स्वभाव वाले देश है तो इनके साथ जल्दी हमको जोड़ लेना चाहिए मतांतर तो होते ही है मतभेद होते है विवाद की विशे भी होते है सीमाय जब लगती है तो विवाद होती है घर एक दूसरे को लगता है तो कुछ तो विवाद छोटा बहुत रहता ही है इन सारी समस्याओं से मन मुटाओ न हुने देते हुए हमको इनको दूर करने का प्रयास अधिक गती से करना पड़ेगा क्योंकि हम तो सबसे मित्रता करने वाले हमारा सुभाव किसी से लड़ने का नहीं है लेकिन हम मित्रता करने वाले हैं इसका मतलब हम दुर्बल नहीं है हमारी मित्रता की वृत्ती को दुर्बलता समझ कर और जो लोग ऐसा सोचते हैं कि हम चाहे जैसे जुका सकते हैं हम चाहे जैसे इनको मोड सकते हैं उनके गलत फामी कम से कम अब तो दूर हो गई होगी हमारी सेना की देशभक्ति वीरता हमारे शासन करताओं की आज की स्वाभिमानी नीती और भारत के लोगों का ऐसे प्रसंगों में एक जुट खड़ा होकर नीती धहिर्य के साथ आने वाल इसी बार अनुभों मिला होगा उससे उसने समझ जाना चाहिए ऐसा मानज जो मन में रखते उनको सबको समझना चाहिए कि इतने कच्चे हम नहीं है ऐसी कोई भी परिस्थिती आएगी तो हम लोगों की सजगता तैयारियों और दुड़ता किसी प्रकार कम नहीं पड़ेग सारे राष्ट्र में आज यह आत्मविश्वास की हवा चल रही है हम को उस सजगता को उस सावधानी को उस एकता को बनाये रखना पड़ेगा और अपनी तैयारी को बढ़ाते रहना पड़ेगा